नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel technical education पर। दोस्तों, अभी एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आया है, नोटिफिकेशन आया है, वो ITI CAT 2020 से संबंधित है। ITI CAT 2020 से संबंधित है। ये बिहार संयुक्त प्रवेश परीक्षा प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा जो 25 चार डेट के में आया है। इसमें ये औद्योगिक परीक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा प्रवेश परीक्षा ITI CAT 2020 का नोटिफिकेशन है। इसमें कहा गया है, आइए देखिए, आवश्यक सूचना। सर्वसाधारण को सूचित, सर्वसाधारण और एवं औद्योगिक परीक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा 2020 से संबंधित सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या B C E C E B twenty I T I CAT twenty twenty oblique zero one एवं twenty twenty oblique zero two दिनांक तेईस तीन दो हज़ार बीस के अनुसार दिनांक चौबीस पाँच दो हज़ार बीस को, यानी कि चौबीस मई दो हज़ार बीस को आयोजित होने वाली उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने हेतु रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि जो थी वो छब्बीस चार दो हज़ार बीस तक निर्धारित है। यानी कि आज तक जो है हमारा ऑनलाइन निर्धारित है था, लेकिन corona corona Covid nineteen virus एवं बिहार सहित पूर्ण भारतवर्ष में तीन पाँच तक, तीन पाँच दो हज़ार बीस तक लॉकडाउन डिक्लेयर रहने के कारण छात्र हित में ITI CAT 2020 से संबंधित तिथियाँ में विस्तारित किया जाता है। ये जो है ITI CAT मतलब कि ITI में जो प्रवेश परीक्षा होता है, ITI में एडमिशन के लिए जो प्रवेश परीक्षा होता है, उसका जो डेट निर्धारित था वो 26 अप्रैल तक ही निर्धारित था, लेकिन अभी इसका जो फॉर्म का डेट है वो उसको बढ़ा दिया गया है। तो आइए कब तक ये फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोजिंग डेट दस पाँच दो हज़ार बीस ग्यारह बज के उनसठ मिनट, मतलब कि रात्रि के ग्यारह बजे के उनसठ मिनट तक आप अप्लाई कर सकते हैं। कब तक? दस मई तक। उसके अलावा और क्या है कि last date of payment, last date of payment challan after submission of online application from application form of registered candidate eleven पाँच यानी कि ग्यारह मई तक आप चलान के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। यदि आपको पेमेंट करना है ऑनलाइन, आप पेमेंट करते हैं नेट बैंकिंग से, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से, तो आपको लिए, आपके लिए जो समय निर्धारित किया गया है वो बारह पाँच तक किया गया है। जो लोग डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से पेमेंट करना है वो बारह पाँच तक कर सकते हैं। Online editing of application form एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट करने का जो डेट दिया गया है वो तेरह मई से, तेरह मई 2020 से लेकर सोलह मई 2020 तक आप अपने फॉर्म में अगर कोई गलती हो गया है तो आप सुधार कर सकते हैं। वो डेट क्या है? तेरह मई से सोलह मई तक। आपको एडमिट कार्ड को जो इशू करने का जो डेट है वो अभी नोटिस नहीं किया गया है, वो आपको नोटिफाई करेगा लेटर बाद में। और proposed of exam date, exam date का एग्जाम का जो डेट है उसको भी आप लेट बाद में आपको सूचना दिया जाएगा। तो अधिक जानकारी के लिए आप इस वेबसाइट पे लॉगिन कर सकते हैं, B C E C board dot Bihar dot G O V dot in. तो ये महत्वपूर्ण सूचनाएँ थी जो ITI में प्रवेश परीक्षा जो होता है के लिए जो फॉर्म भराता है ITI CAT 2020, उसके लिए के बारे में नोटिफिकेशन था। तो ये नोटिफिकेशन उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं भरा था लॉकडाउन के कारण। तो ये अब फॉर्म वो भर सकते हैं। तो उन लोगों के लिए डेट जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। अब उन लोगों के लिए जो डेट है वो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि जो है वो दस पाँच दो हज़ार बीस यानी कि दस मई दो हज़ार बीस तक वो आप फॉर्म ईजिली से भर सकते हैं। और तीन मई को लॉकडाउन तो समाप्त हो रहा है, तो आप अगर आप मोबाइल से नहीं भर पा रहे हैं तो आप कहीं साइबर कैफे में आप उसके बाद भर सकते हैं। अगर कुछ और भी डेट एक्सटेंड करने का अगर लोग हुआ तो फिर और बढ़ सकता है, लेकिन आप दस पाँच दस मई तक आप ज़रूर से ज़रूर फॉर्म भर लें। चलिए, ये महत्वपूर्ण सूचना था जो आप तक पहुँचानी थी। तो अधिक से अधिक लोगों तक इस सूचना को पहुंचा दीजिए क्योंकि कोई भी फॉर्म से वंचित न रह सके। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल एजुकेशन को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।